salman khan ने अपने बारे में बताते हुए कहा कि मेरे ऊपर भी ऐसे कई लांछन लगे हैं जिससे मेरे परिवार वालों को बहुत बुरा महसूस होता है। स्टेज पर उन्हें देखकर लग रहा था कि वो अपने आंसू नहीं रोक पा रहे हैं। टीवी पर इन दिनों bigg boss 18 छाया हुआ है। बीते रात वीकेंड के वॉर में salman khan शो में आए। हर बार की तरह इस बार भी salman khan को घर वालों की गलतियों से पर्दा हटाना था और उन्हें एहसास कराना था कि वह घर में क्या कर रहे हैं। जब salman khan स्टेज पर आए तो वह बेहद उदास और थके हुए नजर आ रहे थे। salman khan ने घर वालों से बताया कि वह और उनका परिवार ऐसे दौर से गुजर रहा है, फिर भी मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ। स्टेज पर उन्हें देखकर लग रहा था कि वह अपने आंसू नहीं रोक पा रहे हैं। पिछले हफ्ते खबर सामने आई थी कि salman khan इस हफ्ते शो को होस्ट नहीं कर पाएंगे। शनिवार रविवार को होने वाले इस स्पेशल एपिसोड से salman khan गायब रह सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने bigg boss 18 शूट किया और घर वालों से बात भी की। इस मौके पर भाईजान का चेहरा बेजान और उदास नजर आया। उन्होंने घर वालों को बताया कि वह ऐसे दौर से गुजर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं आपसे मिलना नहीं चाहता, बात नहीं करना चाहता, लेकिन मेरी वर्क कमिटमेंट्स है जिस वजह से मैं आज यहाँ हूँ और अपना काम कर रहा हूँ। वहीं AvinashMishra संग लड़ाई पर salman khan ने खुलकर बात की और rajat dalal ChumDarang को फटकार लगाई, क्योंकि इन्होंने AvinashMishra के लिए कहा था कि लड़कियां इसके साथ सेफ नहीं हैं। इस बात पर salman khan कहते हैं कि आपने अविनाश पर ऐसा इल्जाम लगाया है, क्या आपने सोचा कि जब परिवार वालों को पता चला होगा तब कैसा लगा होगा? salman khan ने अपने बारे में बताते हुए कहा कि मेरे ऊपर भी ऐसे कई लांछन लगे हैं जिससे मेरे परिवार वालों को बहुत बुरा महसूस होता है।
कर रहे हैं आप। 1 mint अब सभी प्लेटफॉर्म पे आ गया है। सब्सक्राइब करें और खबरों का आनंद लें।